एक इंसान का अभी तक इस वक्त तक अरेस्ट नहीं किया है Delhi Police ने।
JNU छात्रों पर गुंडों का अत्याचार, छात्रों के समर्थन में उठी हुंकार। दिल्ली से कोलकाता तक मचा है हाहाकार। हिंसा के खिलाफ मुंबई में भी बुलंद हुई आवाज। फिल्मी सितारों ने दिया छात्रों का साथ। गेटवे ऑफ इंडिया पर लोकतंत्र की दुहाई। JNU की लड़ाई बॉलीवुड तक आई।
कि हम मायूस नहीं हैं, हम हैरान नहीं। हम मायूस नहीं हैं, हम हैरान नहीं, जैसा सोचा था कुछ वैसे ही नहीं।
कब थमेगा ये दंगल? नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। Are nine T V देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं पंकज रौतेला। पांच जनवरी की रात देश के जाने माने जवाहरलाल विश्वविद्यालय में अफरा तफरी मच गई। दो गुटों के आपस में भिड़ जाने से JNU में तनाव पैदा हुआ। विश्वविद्यालय में हिंसा हुई, तोड़फोड़ की गई, छात्रों पर हमला हुआ, जिसमें JNU की छात्र संघ अध्यक्ष को चोटें आई काफी। इस हिंसा पर लेफ्ट और राइट यानी लेफ्ट विंग और ए बी वी पी के छात्रों ने एक दूसरे पर आरोप लगाए। इस हिंसा के खिलाफ देश भर में आवाज उठी तो मुंबई में फिल्मी कलाकार सड़क पर आकर हिंसा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते दिखाई दी। छह जनवरी की दोपहरी में मुंबई विश्वविद्यालय, I I T Mumbai, Tata Institute of Social Science Mumbai, Student Union of Mumbai जैसे न जाने कितने छात्र और सामाजिक संगठन समुद्र किनारे सजे विरोध के लोकतांत्रिक यज्ञ में अपने अधिकार की आहुति डालने जमा हुए।
वो पूरे वॉयलेंस, पुलिस स्टेट और गवर्नमेंट के खिलाफ है, क्योंकि ये गवर्नमेंट थोपना चाहती है, ये गवर्नमेंट फोर्सिबली कुछ चीजें इम्पोज करना चाहती है जो लोग खिलाफ है, जो लोगों की बात नहीं सुन रही है सरकार। इसी चीज के लिए हम ये
ये प्रदर्शन आपका कब तक चलता रहेगा?
ये प्रदर्शन जब तक जब तक जब तक मांगे पूरी नहीं होती देश के लोगों की, तब तक प्रदर्शन चलता रहेगा।
नारे, झंडे, तख्तियों और काले कपड़ों को हथियार बनाए सैकड़ों की संख्या में गेटवे ऑफ इंडिया पर उमड़ा छात्रों का हुजूम। JNU में हुई हिंसा पर हुंकार भर रहा था।
जामिया मांगे, आजादी, A M U मांगे, आजादी, मुंबई मांगे, आजादी, दिल्ली मांगे, आजादी, यू पी मांगे, आजादी, इंडिया मांगे, आजादी, तुम क्या नहीं दोगे?
बीती पांच जनवरी की काली रात की कहानी बताने समुद्र तट पर काले कपड़े पहने मुंबई के छात्र छात्राएं इकट्ठा हुए कि देखो, जानो और समझो किस तरह देश के नामी गिरामी शिक्षा मंदिर में नकाब पहने कुछ गुंडों ने आतंक मचाया है।
और ये क्लियरली एक ऑर्गेनाइज अटैक था, क्योंकि जब वो लोग मार रहे थे लोगों को, नाम ले लेके मार रहे थे, लोगों को आइडेंटिफाई भी कर रहे थे और काफी ऑर्गेनाइज्ड ये अटैक था। परसों के दिन ऑलरेडी सिक्योरिटी ऑफिशियल्स काफी स्टूडेंट्स के ऊपर अटैक कर चुके थे। वहां पे उस टाइम पे जेएनयूएसयू के ऑफिस बेरर्स पहुंचे थे उस चीज को रोकने के लिए। जब रोकने पहुंचे थे तब जेएनयूएसयू के ऑफिस बेरर्स पे भी अटैक किया गया था।
पांच जनवरी की रात JNU का शांत माहौल अचानक अशांति की आग में जलकर राख हो गया। मारो, बचाओ, भागो की कांपती आवाजें JNU की दीवारों को चीरती हुई देश के कोने कोने में सुनाई दे रही थी।
कल क्या हुआ कि कल साढ़े तीन बजे करीब हमारे कार्यकर्ता जा रहे थे रजिस्ट्रेशन कराने। अभी वो स्वामी विवेकानंद जी की स्टैचू के पास पहुंचे थे, तभी उधर से कम से कम पाँच सौ की संख्या में, पाँच सौ से एक हज़ार की संख्या में लेफ्ट उन्होंने हमें दौड़ा लिया। मैं भी उसमें था। हमारे कई कार्यकर्ता गिर गए, घायल हो गए। कई कार्यकर्ता जान बचा के हॉस्टल में जाके छुपने की कोशिश किया, वहाँ भी लेफ्ट के उन्होंने घुस के मारा।
बहुत खराब लोग हैं ये सब, बाहर से आए हैं लोग, इन्होंने करा है सब। कुल्हाड़ी और सरिया थे इनके हाथ के अंदर, मैंने खुद देखा है आंखों से।
दिल्ली से उठी इन्हीं आवाजों की शक्ल बनकर मुंबई में हिंसा के खिलाफ हल्ला बोल हुआ तो बॉलीवुड का एक खेमा भी इस विरोधी शक्ल का हिस्सा बनने प्रदर्शन में शामिल हो गया।
कि आदमी को इतना डराया जा चुका है कि अभी डर नहीं लगता।
सो स्टूडेंट्स के लिए आप क्या कहना चाहिए, क्या मैसेज देना चाहिए?
हम स्टूडेंट्स के साथ खड़े हैं और स्टूडेंट्स हमारे इंस्पिरेशन है। स्टूडेंट्स को मैं मैसेज नहीं देना चाहता, स्टूडेंट्स ने हम लोगों को जो मैसेज दिया है, हम लोगों को जगाया है नींद से। मैं तो ट्विटर छोड़ के भाग गया था क्योंकि अपने काम में था ना। मैं ट्विटर छोड़ के भाग गया था, मुझे लगा कि मेरा क्या लेना देना, मैं पैसे कमा रहा हूँ, काम कर रहा हूँ, मुझे क्या लेना देना, दुनिया में जो होना होने दो। स्टूडेंट्स ने मुझे रास्ता दिखाया, स्टूडेंट्स ने मुझे जगाया, स्टूडेंट्स हमारे इंस्पिरेशन है। उनकी वजह से मैं वापस आया हूँ और मैं खड़ा हूँ उनके साथ, उनके पीछे खड़ा हूँ।
JNU में हुई हिंसा पर बॉलीवुड की बड़ी बड़ी हस्तियों ने आवाज मुखर की और नकाबपोश गुंडों पर कार्रवाई की मांग करते हुए कानून व्यवस्था और Delhi Police की भूमिका पर तीखे सवाल दागे।
पुलिस बाहर चुपचाप खड़ी थी और अंदर गुंडे JNU में आ, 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 मतलब वैंडलिज्म कर रहे थे और पीट रहे थे लोगों को। और मैं मैं बोलना चाहूंगी कि बिल्कुल ही शर्मनाक है कि एक एक इंसान का अभी तक इस वक्त तक अरेस्ट नहीं किया है Delhi Police ने। Delhi Police जो जामिया में इतनी उत्सुकता के साथ घुस गई थी, जामिया के स्टूडेंट्स पे वो टीयर गैस कर रहे थे, उन्होंने गोलियां चलाई हैं, लाठीचार्ज किए, जामिया के अंदर बड़े आराम से घुस गए। JNU में जब जब स्टूडेंट्स ने मांग की कि आप अंदर आके हमारी रक्षा करिए, तब Delhi Police को नहीं लगा कि हमें अंदर जाना चाहिए।
मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया पर बैठा बॉलीवुड का ये खेमा नारों और इबारतों से JNU में हुए बवाल के विरोध में आवाज बुलंद कर रहा था। Bureau report, R nine T V. तो कई फिल्मी सितारे मुंबई में छात्रों के प्रदर्शन में शामिल होने गेटवे ऑफ इंडिया पहुंचे, तो कई सितारों ने ट्वीट और दूसरे मंचों से JNU में हुई हिंसा के खिलाफ आवाज उठाई। JNU कैंपस में छात्रों के साथ हुई बर्बरता से आज पूरा देश गुस्से में है।
चारों तरफ हिंसा के खिलाफ विरोध प्रदर्शन जारी है। इसी कड़ी में मुंबई में भी विरोध प्रदर्शन हुआ, जिसमें छात्रों और आम जनता के साथ बॉलीवुड हस्तियां भी शिरकत करने पहुंची। इस हिंसा के खिलाफ आवाज उठाई गई। प्रदर्शन में पहुंचे फिल्मी सेलेब्स के अलावा भी कई हस्तियों ने सोशल मीडिया के जरिए छात्रों पर हुए हमले की निंदा की थी। मुंबई के कार्टर रोड पर हुए प्रदर्शन में दिया मिर्जा, अनुराग कश्यप, जोया अख्तर, विशाल भारद्वाज, स्वानंद किरकिरे, ऋचा चड्ढा, अनुभव सिन्हा, गौहर खान समेत कई कलाकारों ने हिस्सा लिया। इस दौरान सेलेब्स अपने हाथ में स्लोगन लिखे बोर्ड और झंडे लिए दिखाई दिए। प्रदर्शन में पहुंचे अनुराग कश्यप ने हाथ में भी बोर्ड लिया था, जिस पर इनफ लिखा था।
जो भी हो, हो रहा है बहुत ज्यादा गलत हो रहा है जी, और बहुत साफ है। और ये कितनी भी कोशिश करें हमें बरगलाने की, कितनी भी कोशिश करें कोई भी झूठ बेचने की, हम उनका झूठ खरीद नहीं रहे। हम
सब पुलिस की जो बर्बरता रही उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए पुलिस,
पुलिस कुछ काम ही नहीं कर रही है।
यार एक चीज तो मैं इतना जानता हूँ, कितना इतना मैंने देखा है और मेरे घर में भी I A S I P S officers रहे हैं, वो हमेशा वो सरकार के कंट्रोल में रहते हैं। कभी कभी होगा एक दो फट पड़ेंगे, जैसे अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। सो, अब जब तक एक आदमी को, जो अभी किसी ने बोला था यहाँ पे खौफ की हद तक पहुंच गए सब लोग, पुलिस वालों की अपनी जो भी मजबूरी, उनको मैं जज नहीं करूंगा। हाँ, मैं बहुत ही निंदा करता हूँ जिस तरह से उनको कंट्रोल किया जा रहा है।
ट्विटर पर अक्सर आवाज बुलंद करने वाली स्वरा भास्कर ने भी इस हिंसा पर ए बी वी पी के अलावा Delhi Police पर निशाना साधा।
मेरी उम्मीद है कि भारत में अब सब कोई अपनी चुप्पी तोड़ेंगे, क्योंकि आ, सच में अब बहुत हुआ। आ, मतलब एक एक हिंदी में कहते हैं ना, बहुत हुआ सम्मान, तो हम इस देश में उस पड़ाव पर आ चुके हैं जहां बहुत हुआ सम्मान इस सरकार का, आ, कानून तंत्र का, जो बार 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 आ, अपनी जिम्मेदारी आ, करने में विफल रहे हैं और जो आ, मुझे लगता है कि हम नागरिकों आ, के साथ बहुत बहुत बुरा कर रहे हैं और जो संविधान के साथ बहुत बुरा।
बॉलीवुड अभिनेत्री तापसी पन्नू भी प्रदर्शन में मौजूद रही।
I'm loss of word, whatever I saw yesterday that happened in J N U, and whatever my support would mean, I mean, I hope the students out there feel that we are with them, हम उनके साथ हैं. I mean, it. I was at loss of words after seeing this, so this is the least I could do just to show solidarity, and that's why I was here.
अभिनेता अली फजल ने इस हिंसा को लेकर अपनी नाराजगी जाहिर की।
पीसफुल प्रोटेस्ट करिए, ऐसे करिए, बैठिए, सपोर्ट करिए। My support is with the J N U students and all the students across India जो इस इस फाइट में सब साथ दे रहे हैं। यूथ की वजह से देश आज जागा है, तो I think that says something. I think it's about time we wake up, you know, and come on man, guys, wake up.
JNU में हुए हंगामे पर फिल्मी अभिनेत्री साइनी गुप्ता ने भी अपनी बात रखी।
ये स्टूडेंट्स पे जो अटैक है और ये क्रिमिनलाइजेशन ऑफ स्टूडेंट्स, जो ये uh, गोदी मीडिया जिसको हम बोलते हैं, आप ही के कलीग्स uh, जो uh, जो ऑब्वियसली बीजेपी के पेरोल में है, जो कम्प्लीटली फेक न्यूज़ बनाते हैं और फेक वीडियोस, डॉक्टर्ड वीडियोस प्रचार करते हैं और प्राइम टाइम न्यूज़ पे प्रचार करते हैं। uh, ये ऑब्वियसली ये सालों से होता आ रहा है।
फिल्म निर्देशक विशाल भारद्वाज ने अपनी भावनाओं को एक कविता के जरिए लोगों तक पहुंचाया।
हम मायूस नहीं हैं, हम हैरान नहीं, जैसा सोचा था तुम वैसे ही निकले। हम मायूस नहीं हैं, हम हैरान नहीं, जैसा सोचा था तुम वैसे ही निकले। रात में सूरज लाने का वादा करके दिन में रात उगाकर दिखला दीजिए।
फिल्म अभिनेता अनिल कपूर, अभिनेत्री दीपिका पादुकोण ने भी JNU की हिंसा पर नाराजगी जाहिर की।
So it has to be condemned. Violence से कुछ होने वाला तो है नहीं। And and all the जिन्होंने भी ये किया, they should be, I think, punished absolutely.
बहरहाल पाँच जनवरी की रात JNU में हुए हंगामे पर सियासी गलियों से लेकर फिल्मी जगत तक में इस घटना की निंदा हो रही है। हर तरफ हिंसा के खिलाफ आवाज बुलंद हो रही है। Bureau report, R nine T V. यहाँ रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द वापस आ रहे हैं।
एक इंसान का अभी तक इस वक्त तक अरेस्ट नहीं किया है Delhi Police ने।